नमस्कार, कक्षा 9वीं वाले छात्र, अपना सामाजिक विज्ञान social science का त्रैमासिक परीक्षा का पेपर देख लीजिएगा। इस पेपर का समय 3 घंटे होने वाला है, पूर्णांक 75 अंक, और आपको इस पेपर का संपूर्ण उत्तर इसी वीडियो में मिलने वाला है। तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं, इनको पढ़ लीजिएगा। इनको पढ़ने के बाद इस पेपर का हमारा पहला प्रश्न दिया है, जिसमें सही विकल्प चुनकर लिखना है, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के आने वाले हैं। तो आपका पहला दिया है, फ्रांस में स्त्रियों को वोट डालने का अधिकार प्राप्त हुआ। तो पहले में आपको लिखना होगा अ वाला उन्नीस सौ छियालीस ई। दूसरा आपका दिया है, संसद के कितने सदन होते हैं? तो दूसरे में आपको लिखना होगा अ वाला 2, तो संसद के 2 सदन होते हैं। तीसरा आपका दिया है, लोकतंत्र जनता के लिए, जनता के द्वारा जनता का शासन है, तो यह कथन किसका है? तो तीसरे में आपको लिखना होगा अ वाला अब्राहम लिंकन। चौथा देख लीजिएगा, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो चौथी में आपको लिखना होगा अ वाला 8 राज्यों से। पांचवा आपका दिया है, इनमें से स्थायी पूंजी कौन सी है? तो पांचवी में आपको लिखना होगा द वाला उपरोक्त सभी। छठा देख लीजिएगा, उत्पादन क्रिया की प्रथम आवश्यकता है, तो छठे में आपको लिखना होगा अ वाला भूमि। अब आप सभी दूसरा प्रश्न देख लीजिएगा, जिसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करके लिखना है, जो आपकी परीक्षा में 6 नंबर के आने वाले हैं। तो आपका पहला दिया है, भारत में वोट डालने की उम्र कितने वर्ष है? तो पहले में आपको लिखना होगा 18 वर्ष है, ये आपको लिखना होगा। और दूसरा आपका दिया है, श्रीलंका की राजधानी क्या है? तो दूसरे में आपको लिखना होगा कोलंबो, लिख लीजिएगा कोलंबो, आपको यहाँ पर दूसरे का उत्तर लिखना है। तीसरा आपका दिया है, भारत में राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है, तो तीसरी में आपको लिखना होगा 5 वर्ष, 5 वर्ष आपको लिखना होगा तीसरे का उत्तर। चौथा आपका दिया है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, तो चौथे में आप सभी को लिखना होगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, लिख लीजिएगा।
और आपका पांचवा दिया है, लोकसभा सदस्यों को चुनाव चिन्ह कौन प्रदान करता है? तो लोकसभा सदस्यों को चुनाव चिन्ह कौन प्रदान करता है, ये आपको बताना होगा। तो पांचवी में आपको लिखना होगा राष्ट्रीय, वन सेकेंड, राष्ट्रीय चुनाव आयोग, ये आपको लिखना होगा पांचवी का उत्तर। और छठा देख लीजिएगा, भारत दुनिया का सबसे बड़ा क्या है? तो छठे में आपको लिखना होगा लोकतंत्र। तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, ये आपको लिख देना है। और तीसरा देख लीजिएगा, जिसमें सत्य अथवा असत्य बताकर लिखना है, जो आपकी परीक्षा में आने वाले छह नंबर के। तो आपका पहला दिया है जार निकोलस लोकतांत्रिक शासक था, तो बिल्कुल नहीं था, असत्य हो जाएगा। दूसरा आपका दिया है भारत एक धर्म निरपेक्ष राज्य है, तो बिल्कुल है, सत्य हो जाएगा। तीसरा आपका दिया है पॉलिटिक्स के रचयिता कार्ल मार्क्स है, तो बिल्कुल यहाँ पर नहीं है, असत्य हो जाएगा। और चौथा आपका दिया है भारत का संविधान 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को लागू हुआ, तो बिल्कुल नहीं हुआ था, असत्य हो जाएगा। पांचवा आपका दिया है गेहूं रबी की फसल है, तो बिल्कुल है, सत्य हो जाएगा। छठा आपका दिया है लोकतंत्र में शासकों का चुनाव जनता करती है, तो बिल्कुल करती है, सत्य हो जाएगा। चौथा प्रश्न देख लीजिएगा, जिसमें सही जोड़ी का मिलान करके लिखना है, जो आपकी परीक्षा में छह नंबर की आने वाली है। तो सही जोड़ी का मिलान कर लीजिएगा। डॉक्टर नेल्सन मंडेला, तो इसमें आपको लिखना होगा दक्षिण अफ्रीका। महात्मा गांधी, तो इसमें आपको लिखना होगा भारत। और आंग सान सू की, तो तीसरे में आपको लिखना होगा म्यांमार। और अब्राहम लिंकन, तो इसमें आपको लिखना होगा अमेरिका। सुकरात में आपको लिखना होगा एथेंस, सॉरी एथेंस आपको लिखना होगा। और धारा में आपको लिखना होगा किसी दस्तावेज का खास हिस्सा। तो इस प्रकार से सही जोड़ी का मिलान हो जाएगा। पांचवा देख लीजिएगा, इसमें एक वाक्य में इन प्रश्नों के उत्तर आपको देने होंगे। तो आपका पहला दिया है पृथ्वी के मध्य में जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को किस नाम से जाना जाता है? तो पहले में आपको लिखना होगा भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा के नाम से जाना जाता है। दूसरा आपका दिया है भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित पड़ोसी देशों के नाम आपको लिखना है। तो दूसरे में आपको लिखना होगा नेपाल और भूटान।
इसके साथ ही आपका तीसरा दिया है, भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। तो तीसरे में आपको लिखना होगा गुजरात। गुजरात आपको तीसरे का उत्तर लिखना है। चौथा देख लीजिएगा, गोंडवाना भूखंड कहाँ स्थित है? तो चौथी में आपको लिखना होगा दक्षिणी गोलार्ध। लिख लीजिएगा, दक्षिणी गोलार्ध आपको लिखना होगा। और पांचवा आपका दिया है, भारत के एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी का नाम आपको बताना है। तो पांचवे में आप सभी को लिखना होगा बेरन द्वीप। बेरन द्वीप आपको लिखना होगा। और छठा आपका दिया है, भारत किस महाद्वीप में है? जो हमारा भारत है वो किस महाद्वीप में है, ये आपको बताना होगा। तो लिख लीजिएगा, छठी में आपको लिखना होगा एशिया, एशिया महाद्वीप। तो भारत हमारा एशिया महाद्वीप में है। अब आप सभी दो दो तीन तीन एवं चार चार नंबर के प्रश्न देख लीजिएगा और सभी के उत्तर आपको बता देंगे इस वीडियो के लास्ट में। तो आपका छठा दिया है, भारत का अक्षांशीय व देशांतरी विस्तार आपको बताना है। अथवा आपका दिया है, भारत को विश्व में किन किन नामों से जाना जाता है, इसके बारे में आपको बताकर लिखना है। सातवां देख लीजिएगा, मानक यामोत्तर से क्या आशय है, इसके बारे में आपको लिखना होगा। और अथवा आपका दिया है, भारत के पड़ोसी देशों के नाम आपको बताने हैं। अब आप सभी आठवां प्रश्न देख लीजिएगा, भारत के पूर्वी तट पर स्थित राज्यों के नाम आपको बताना है। और अतवी वाले प्रश्न में आप सभी को भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर स्थित राज्यों के नाम आपको बताने हैं। नौवां देख लीजिएगा, बाबर क्या है, इसके बारे में आपको बताना होगा। और अथवा आपका दिया है भूगर्भी प्लेटें क्या है, इनके बारे में आप सभी को बताकर लिखना है। दसवां देख लीजिएगा, बांगर और खादर में आपको प्रमुख दो अंतर बताकर लिखना होगा। और अतवे वाले प्रश्न में आप सभी को पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट अं-, में अंतर आपको बताना है, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पर ग्यारहवा प्रश्न देख लीजिएगा, अब सारी भूगर्भी प्लेटें क्या है, अथवा आपका दिया है अभी सारी भूगर्भी प्लेटें क्या है, इनके बारे में आप सभी को बताकर लिखना है। बारहवां देख लीजिएगा, आतंक का राज किसे कहते हैं, अथवा आपका दिया है। और तेरहवा आपका दिया जिसमें फ्रांस की क्रांति कब आरंभ हुई, इसके दो प्रभाव आपको लिखना है।
अथवा आपका दिया अतवे के बाद चौदहवा देख लीजिएगा, फ्रांस में चौदह जुलाई को क्या महत्व है, इसके बारे में आपको बताना होगा। और इसके साथ ही आपका इसका अथवा प्रश्न आपको दिया है। और पंद्रहवा देख लीजिएगा, पंद्रहवें में क्या पूछा है, अठारहवीं सदी में फ्रांसीसी समाज कितने वर्गों में बांटा गया था, इसके बारे में आपको बताना होगा। और अथवा आपका दिया सौ कुलात का अर्थ आपको बताकर लिखना होगा। और सोलहवीं में आप सभी को फ्रांस की क्रांति ने विश्व को कौन से तीन सिद्धांत दिए, उनके नाम आपको बताने हैं। और यहाँ पर देख लीजिएगा सत्रहवां प्रश्न जिसमें पूछा है लोकतांत्रिक सरकार क्या होती है, इनके बारे में आपको लिखना होगा। और अतवे में आप सभी को लोकतांत्रिक सरकार की मुख्य विशेषता आपको बताना है। अट्ठारहवीं में आप सभी को हिमालय की निर्माण प्रक्रिया को समझाकर लिखना है। अतवे में आप सभी को भारत के उत्तरी मैदान का वर्णन करके आपको लिखना है। अब आप सभी देख लीजिएगा उन्नीसवां प्रश्न। उन्नीसवें के बाद आप सभी को बीसवां प्रश्न यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। सभी के उत्तर आपको बताने वाले इस वीडियो के लास्ट में। और इक्कीसवां आपका दिया है जिसमें क्या करना है, निम्नलिखित को भारत के सीमा कर मानचित्र में दर्शाकर लिखना है। मालवा पठार, छोटा नागपुर का पठार, अरावली श्रेणी, काराकोरम श्रेणी, इन सभी को आपको भारत के मानचित्र में दर्शाकर लिखना है। आपको परीक्षा में पेपर के साथ में भारत का मानचित्र मिलने वाला है। अथवा देख लीजिएगा जिसमें भारत के सीमाकार मानचित्र में इन सभी को दर्शाकर लिखना है। नर्मदा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी, बंगाल की खाड़ी, थार का मरुस्थल, इन सभी को आपको भारत के मानचित्र में दर्शाना है। बाईसवां देख लीजिएगा, भारतीय संविधान का निर्माण कैसे हुआ, इसके बारे में आपको लिखना है। अथवा देख लीजिएगा, लोकतंत्र के खिलाफ अपने मत तर्क सहित लिखना है। और तेईसवां प्रश्न आपका दिया है, यहाँ पर देख लीजिएगा। इस प्रकार से आपको परीक्षा में आ, पेपर के साथ में भारत का मानचित्र मिलने वाला है, ठीक है। अब मैं इस पेपर का full solution आप सभी को बता देता हूं। जैसे कि हमने आप सभी को क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पाँच तक के उत्तर पहले बता दिए थे, अब आप सभी छः से लेकर तेईस तक के आंसर देख लीजिएगा। तो ये हमारे छठे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। छठे के बाद आप सभी को छठे का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। और आप सभी को सातवें प्रश्न एवं आठवें का आंसर यहाँ से मिल जाएगा, देख लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा। और आप सभी को नौवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। नौवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं, तो आप सभी को दसवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। दसवीं के बाद आप सभी देख लीजिएगा दसवें प्रश्न का अतवे का आंसर और इसके साथ ही आप सभी को ग्यारहवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। ग्यारहवें के बाद आप सभी को बारहवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। बारहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा तेरहवें प्रश्न का आंसर। तेरहवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो आप सभी को मिल जाएगा चौदहवें प्रश्न का आंसर। चौदह के बाद आप सभी को मिल जाएगा पंद्रहवें प्रश्न का आंसर। पंद्रहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा सोलहवें प्रश्न का आंसर। सोलहवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो आप सभी को सत्रहवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। सत्रहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा अट्ठारहवें प्रश्न का आंसर। अट्ठारहवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो यहाँ पर आप सभी को अट्ठारहवें प्रश्न का अतवे का आंसर मिल जाएगा। अट्ठारहवें के बाद आप सभी देख लीजिएगा उन्नीसवें प्रश्न का आंसर। उन्नीसवें के बाद आगे हम चलने वाले हैं तो आप सभी को उन्नीसवें प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। इसके साथ ही आगे हम चलेंगे तो आप सभी को बीसवें प्रश्न का उत्तर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। बीसवें के बाद आगे हम चलेंगे तो आप सभी को इक्कीसवें प्रश्न का आंसर यहाँ से मिल जाएगा, जिसमें क्या करना है देख लीजिएगा। <clears throat> बंगाल की खाड़ी, छोटा नागपुर का पठार, ब्रह्मपुत्र नदी, काराकोरम श्रेणी, अरावली श्रेणी, थार मरुस्थल और नर्मदा नदी, इन सभी को आपको क्या करना है, भारत के मानचित्र में दर्शा के लिखना है। मतलब आपको चार को दर्शाना है सिर्फ, ठीक है, चार को आपको सिर्फ दर्शा के लिखना है भारत के मानचित्र में। और इसके साथ ही यहाँ पर देख लीजिएगा बाईसवें प्रश्न का आंसर। बाईसवें के बाद आप सभी को बाईसवें का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। और इसके साथ ही आप सभी को तेईसवें प्रश्न का अतवे का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। और इसके साथ ही हमने इस पेपर का full solution आप सभी को बता दिया है, ठीक है। मिलते अगले वीडियो में।